दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज सीरीज नंबर है सेवन्थ, यानी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बीए मॉडल पेपर सेशन 2020-21। आज के जो मॉडल क्वेश्चन पेपर होने वाले हैं वो हिंदी के होने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। 2020 और 21 यानी आने वाले सत्र में जो भी पेपर होने वाले 2021 में, उसमें कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और किस प्रकार के आएंगे, क्योंकि पेंडेमिक की वजह से बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई हैं। तो हम इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे ज़्यादातर और कौन-कौन से क्वेश्चन लगातार पिछले सालों में रिपीट हुए हैं, वो इस बार भी आने के चांसेस हैं। तो मैं बहुत सारी जानकारी और बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों को बताने वाला हूँ जो आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल होने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। बिना देरी किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और जो स्टूडेंट चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन क्या है, <clears throat> लिखा है कि इनमें से हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कहाँ पर हुआ था। दोस्तों, इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी से रिलेटेड है, यानी हिंदी में जो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी से रिलेटेड जो भी छः सात क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगर आप ये वीडियो पूरी कवर कर लेते हैं, पूरी एंड तक देखते हैं, तो आपके पाँच छः नंबर हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि पाँच छः क्वेश्चन तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी से पूछे जाते हैं और सारे क्वेश्चन इसमें मैंने रख दिए हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। ऑप्शन पूछ रहा, ऑप्शन इसमें है गोंडा में, छपरा में, काशी में, बलिया में, बलिया ज़िले में। तो जो हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो जन्म हुआ था वो किस ज़िले में हुआ, जिन छात्रों को मालूम है बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के हम आपको बता देते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, बलिया में। ठीक है, बलिया ज़िले में हुआ था। अगला क्वेश्चन है <clears throat> कि देवदारू किस प्रकार का निबंध है। नंबर एक है विचारात्मक, बी नंबर शैलात्मक और सी नंबर है ललित, डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो कि हजारी प्रसाद द्विवेदी से रिलेटेड है ये, ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा C number Lalit. Okay, C number. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा, कह रहा कि पुनर्नवा किसका उपन्यास है। नंबर एक दिनकर, हजारी प्रसाद द्विवेदी, कुबेरनाथ, राम विलास वर्मा। तो इन रैंडमली क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, ये आपको नहीं बताया जाएगा जब आपके क्वेश्चन पेपर आएगा कि इसमें सारे क्वेश्चन हजारी प्रसाद या कबीर दास या रहीम दास या फिर तुलसीदास जी से रिलेटेड है, उसमें मिक्स क्वेश्चन रहेंगे। तो आप लोगों को समझना होगा कि पुनर्नवा किसका उपन्यास है, तो ऐसे ऑप्शन दिए रहेंगे। ठीक है, तो आप लोग ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा, फिर आंसर दीजिएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि कुटज किसका निबंध संग्रह है। नंबर एक धर्मवीर भारती, अज्ञेय, हजारी प्रसाद द्विवेदी और इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी। ठीक है, सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निबंधकार ने किस वृक्ष को अर्थातीत छंद कहा है? नंबर एक अशोक को, देवदारू को, आम को, सीरीज को। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा देवदारू को, ठीक है, बी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ब्रज किसका निबंध संग्रह है? नंबर एक यशपाल का, हजारी प्रसाद का, पंत का, निराला का। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया हजारी प्रसाद का, ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का ब्रज जो निबंध संग्रह है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। हम आपको बता दें कि ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हुए हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इन्हें आप नोट डाउन कर सकते हैं या माइंड में अपने सेट कर लीजिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। लिखा है कि निबंध को व्यक्ति की स्वाधीन चिंता चिंता की उपज किसने माना है? तो सिंपल सा क्वेश्चन का आंसर है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में, तो राइट आंसर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हो जाएगा। फिलहाल इसमें चार ऑप्शन है, एग्जाम में इसी तरह चार ऑप्शन आप लोग को देखने को मिलेंगे, ठीक है। फर्स्ट ईयर वाले के जो एग्जाम होंगे वो मल्टीपल चॉइस होंगे, ठीक है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के भी चांसेस हैं इस बार की मल्टीपल, यानी कि कुछ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव ही आएंगे, ठीक है, और कुछ सब्जेक्टिव हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चांसेस सब्जेक्टिव के नहीं हैं, ऑब्जेक्टिव के हैं, क्योंकि इस बार जो एग्ज़ाम है वो काफ़ी सोशल डिस्टेंसिंग को बना के होने वाला है, ठीक है, आप सभी को मालूम है कोविड की वजह से। अगला क्वेश्चन है कि तुम देवता के दुलारे हो, महादेव के प्यारे हो, तुम धन्य हो, यह पंक्ति किसने बंधकार की है? क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर हजारी प्रसाद का, ठीक है, ध्यान दीजिएगा ये किसने कहा है या एक किसकी पंक्ति है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से हजारी प्रसाद अनुदित ग्रंथ कौन सा है? नंबर एक अशोक के फूल, मेरा बचपन, कबीर और डी नंबर है देवदारू। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मेरा बचपन, ठीक है। निम्न में से जो हजारी प्रसाद का अनुदित ग्रंथ है वो है मेरा बचपन, बी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास किसका ग्रंथ है? नंबर एक है नागार्जुन का, बी नंबर राम कुमार वर्मा का, दिनकर का, हजारी प्रसाद द्विवेदी का। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा B number, sorry D number, Hazari Prasad Dwivedi, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से बाणभट्ट की आत्मकथा किसका उपन्यास, किसका ग्रंथ है? ठीक है, उपन्यास किसका ग्रंथ है? हजारी प्रसाद द्विवेदी का। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में आधुनिक हिंदी साहित्य पर विचार किसका ग्रंथ है? रामचंद्र शुक्ल, यशपाल, रामानुज और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आचार्य द्विवेदी के अंतकरण में किसके सानिध्य में आने के उपरांत मानवतावाद के प्रति दृढ़ आस्था पैदा हुई? नंबर एक है भगत सिंह, पाणिनि, रविंद्रनाथ टैगोर, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा सी नंबर रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी की मृत्यु कब हुई थी या इनका देहांत निधन कब हुआ था? तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ उन्यासी और उन्नीस सौ पचहत्तर। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का निधन हो गया था। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी की जो निधन है या फिर मृत्यु है उन्नीस सौ उन्यासी में हुई है। अगला क्वेश्चन है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी का निधन कहाँ हुआ था? अभी आप ऊपर क्वेश्चन आपने पढ़ा था कि इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो इनकी जो निधन है या इनकी मृत्यु है वो दिल्ली में हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य का आदिकाल किसका ग्रंथ है? नंबर एक नरेंद्र देव का, बी नंबर तुलसीदास का, कबीरदास का, हजारी प्रसाद द्विवेदी का। क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम है कि हो जाएगा डी नंबर हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन है कि अशोक के फूल किसका निबंध संग्रह है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, राइट आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में हजारी प्रसाद जी का जन्म कहाँ हुआ था? ठीक है, तो राइट आंसर जिन छात्रों को मालूम है वो बता सकते हैं बेशक कमेंट करके, ठीक है। ऑप्शन मिल जाएंगे 1950, 1890 और 1907, 1920, ठीक है। तो जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, जिन छात्रों को मालूम है वो कमेंट करके ज़रूर बताएं हमें, ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आप सभी को इसको जानना बहुत ही ज़रूरी है, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। हम वेट कर रहे हैं आप सभी का, देखते हैं कितनी जल्दी कौन बताता है छात्र, ठीक है। तो चलिए वेट कर रहे हैं हम। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1907 ईस्वी में, सी नंबर, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों को कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है? तो ऑप्शन मिल मिल जाएंगे आप लोगों को पंद्रह, पाँच, तीन, बारह। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पाँच, ठीक है, बी नंबर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि लिदास की ललित्य योजना किसका ग्रंथ है? ऑप्शन एक है परशुराम रामचंद्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से सूर साहित्य किसका ग्रंथ है? नंबर एक पदम सिंह, रामकुमार, हजारी प्रसाद, सूरदास।
क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, सूर, ओ सॉरी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से समझ लीजिएगा कि निम्न में से सूर साहित्य किसका ग्रंथ है, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, ठीक है। यहाँ पर आप ये मत समझिएगा कि सूरदास का है, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हजारी प्रसाद द्विवेदी से रिलेटेड इतने क्वेश्चन मैंने रखे थे जो कि इंपॉर्टेंट थे आप सभी के एग्जाम के लिए। अगर आप ये क्वेश्चन अच्छे से समझ के जाते हैं तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है, अगर आप किसी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, हम उस पर प्रोसेस जल्द ही तैयारी करके आप तक उस मॉडल पेपर को प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।